स्क्वार है यह अगर यह बिल्कुल इसी के लाइन पे हो कि डियागोनली जा रहा हो ऐसे और यह भी इस तरह से बिल्कुल लाइन पे ही हो इसी के लाइन पे है पॉइंट आए तब तो बिल्कुल जीरो हो जाएगा इसके हम लोग 4 पार्ट बनाएंगे 1 नमबर, 2 नमबर, 3 नमबर और इधर 4 नमबर तो Magnetic Field Center पे निकाल लो भई Find Magnetic Field at the Center जो की होगा 1st Part का Magnetic Field, 2nd Part का Magnetic Field, 3rd Part का Magnetic Field and 4th Part का Magnetic Field निकाल लो भई जल्दी से हुआ है कि प्रस्ट वाले को जिए ब्रांच के सामने वाला पैरल भ्रांच का लिए इब लाए टॉटल रसिस्टेंस इंटू में गरेंट इडिमेंज आईवन जो आ गिया वह कितना आ गया तो आईवन आगया आई वैफोर क्योंकि यार इदर 4R उस तरह से यहां का जो current I2 हो जाएगा भई वो I2 कितना हो जाएगा तो इसके सामने वाला resistance 3R divided by total resistance यह हो गया into main current I हो गया it means कितना मिल गया भई तो 3 by 4I so I2 is equal to 3 by 4I अब देखो B1 है निकल गया B2 निकाले अगर इदर वाले वे निकाले यह वाला अगर निकालते हैं तो यह मिल जाएगा हमें अब देखो इसमें क्या करने होंगे तुम्हें AI है ध्यान देना यह AI है AI वन तो इसका यहां पर फिल निकालोगे सेंटर पर निकाल के दिखा देता हूं भई क्योंकि यह आर्क नहीं है जो डायरेक्ट एक ही बार में मिल जाए तुम्हें हरका अलग अलग निकालने पड़ेंगे मैं एक का निकाल के दिखाता हूं यह एक का दिखा रहा हूं वैस पिशिचन 5 45 गृइप दिखर वाले एंड का अंगिलर प्वजीशन 45 गृइज यह यह पर प्रपेंडिकुलर डिस्टंस वही और यह कितना है तो अगर हमारा यह साइड अगर ए है स्क्वेर का तो यह बाइ तू उसलिए अगर हम दो निकालना चाहें इसका मैंगनेटिक फ आइज जो हाई थी यह जा थेया गा तुम्हारा मिंग्न अपन फॉर alltid और यॉवन है अपान प्रपेंडिकुले डिस्टन से और हें तो है यह वाला प्रपिनिकुले डिसंस तो यह भाय टू है एंटू साइन 45 डिगरी प्लस साइन 45 डिगरी तो एसे लिखने प्रिंगे तो मिटी अपन धूण पॉण फोड पाय कि car झाल एक वैली लिखेंगे तो यह ऐज स्ब्णी वैल Keysों पाय डेff फ तो में भाई धर तु ऊब हो गया आई भाई पोर टोंगे विखें और ए बाइटू हो गया मिनस्ट भाई लूघ हो गया ऐसे कड़के और साइन 45 साइन 45 वन बैरूट टू प्लस बैरूट टू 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 बैरूट टू ऐसे हो गया इसलिए यह 4 से 4 cancel हो जाएगा और मिल जाएगा है mu not upon 4 pi और यह देखो भाई उपर का 4 और यह 4 cancel हो जाएगा I upon root 2 A I upon root 2 A 4 4 cancel हो जाएगा यह मिल गया भाई और किस direction में मिला भाई तो यह है wire इसलिए इसको पकड़ेंगे तो cross में है field ठीक है बी not मिल गया yellow वाला wire जो left में है left वाला straight wire इसका हमें मिल गया field ठीक है भाई इसमें कोई confusion है किसी को तो बता दे भाई सिर्फ yellow वाला wire इसका field यह है बोलो clear है अरे बोलो भाई clear है या doubt है इसमें clear है रिया clear है अधित एक लियर है कि नई है इसका और Key करेगा सब कुछ रहेगा और यह है करेंट का डीच्चन यह क्रॉस में ही पिडिल करेक्ट्स उत्न discour ce बोलो वही उतना ही होगा तो अब ये ग्रीन वाले काकर निकालना चाहे हैं तो इसमें भी तो करेंट उतना ही है और इसका भी 45 डिगरी 45 डिगरी ही बनेगा इसका भी वही हो जागा इसलिए सीधा 3 times बोल देंगे वही इसलिए B1 हो जाएगा हमारा B1 यह 3 times B0 हो जाएगा बोलो cross में हो जाएगा इसका B0 इसका B0 इसका B0 इसका भी B0 तीनों का B0 सेम यह मिल गया 3 B0 अब इसका निकालेंगे इसका तो इसमें क्या होगा current हमारा 3 by 4 times आई है बाकि सब कुछ सेम है जैसे इसका वैसे इसका वैसे इसका बाकि सब कुछ सेम है सिर्फ current different 3 times है current जैखो उधर आई भाई 4 था इदर 3 आई भाई 4 है तो सिर्फ current 3 times मतलब 3 आ जाएगा तो भाई यह 3 आ जाएगा तो उतना ही वैलू तो हो जाएगा एकर मानलो यह इसमें current का value से 3 times है तो यहां मैं लिख दूँगा भाई कि म्यू नॉट अपन फोड पाई और यहां पर लिख दूँगा थ्री आई जो है यहां पर थ्री टैम्स ही हो जाएगा यह आई वन जो है वह थ्री टैम्स आई वन हो जाएगा इसका मतलब वैलू चाहो तो रख भी सकते हैं ठ्री आई फीफोड चलो महीं लिखी दिता हूं थ्री आई भाई फ्री आई दिया घ्री आई भाई फ्र ओ तो करन्ड गा वीफली लिख只री अध्री फव्य फॉर सोरे के सारे यह एष है ठीक है डी वैड़ीड इडियूर ंडिसन्स वैसा लिख हो वाइट वाला तो इसके फूम है इदर तो इसको अधर है डॉट में तो इतना ऐसे अधार ओई अल्एक्तлек और अब देखो यह क्या मिल गया यह मिल गया थ्री टैंस भी नॉट तो मैं लिग देता हूं थ्री टैंस भी नॉट का वैलू था इतना है क्रॉस में ठीक है और इसकी बात लिखें तो यह वाला कितना होगे भाई तो मियू नॉट अपान फूर पाई अब देखो इसमें क्या-क्या कैंसिल होगा यह जाकर के 2 जो है वह उपर जाकर मल्डिप्लाई हो जाएगा इटमेंस यह वाला जो टू है यह टू और यह टू मिला करके इससे कैंसिल हो जाएगा और बच जाएगा क्या भाई तो 3i by root 2a यह जो मिल जाएगा 3i by root 2a यही बच जाएगा और कितना तो dot में बाकि सब विकार हो गया अब बताओ तुम ये दोनों सेम वैलू है या नहीं ये वाला और ये वाला दोनों सेम वैलू है या नहीं एक वैल नपॉजिट है की नहीं लोगरे ये कवल लेन बोज़े हैं रदोनों सेंटर हुआ क्या सब कुछ मैं वही 45 45 45 45 45 लेकिन ये तीन बार लिये लेकिन आई भाई फोर वाला ही तीन बाराया तो थ्री टाइंस हो गया लेकिन या केले एक ही बाराया लेकिन इसमें करेंट ही three times है उधर वाले करेंट से इधर three times है तो इसलिए इफेक्ट उतना ही रह गया देखो इसका भी value हमने निकाला अलग से और उसका भी value निकाल लिया है तो टोटल मिला करके हमारा equal and opposite हैंस cancel तो इसका b1 और b4 अलग से 0 0 था ठीक है बाई 00 नहीं रहेगा तो उसका calculate करोगे लेकिन इनका और इसका equal and opposite होगा इसमें तीन बार आएगा geometrically लेकिन current हमारा one third है इधर वाले के respect में इसलिए overall दोनों का इक मेनघ रोघल होगा और यह कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि ये एक स्क्रमेट्रिकल लूप है और न कितंव पहले हैं आगर सेम लूप हो इदर का वायर इदर का वायर सब सेम उनीफॉर्म-वायर का लूप बनाऊ तो सर्कुलर बने यह स्क्वैर की तरह बने नेट फिल्ड हमारा जीरो हो जाएगा इधर वाला पार्ट और इधर वाले पार्ट इक को लेना पोजिट प्रडूस करेंगे और कैंसिल होकर के जीरो हो जाएंगे बोलो क्लियर है यहां तक यहां चलो ठीक है वही तो इसको मैं हटा रहा हूं हम लोग जाते जाते एक देखे थे हम लोग देखा था रिंग वाला याद होगा रिंग वाला तो रिंग वाला का अभी पूरा बात हुआ नहीं था टाइम खतम हो गया था तो रिंग वाले में तुमने ध्यान दिया होगा इदर क्रॉस में था इदर डॉट में था डाइग्राम बना था याद होगा यहां पर निकाला था हम लोगों ने इसका निकाला था डी बी इस तरह से आया था याद है बोलो भई बोलता ही नहीं है अदित है अपका अच्छा ठीक है हाँ क्रॉस नीचे था ठीक है क्रॉस नीचे था डॉट उपर था ठीक है डॉट इदर हमारा क्रॉस ऐसे था डॉट मतलब ऐसे इसका हमारा करेंट एलमेंट हमारा इस तरह से आईडियल और इदर आड़ वेक्टर आईडियल क्रॉस आड करेंगे तो इस प्लेन के पर्पेंडिकुलर ऐसे मिला डी वे और इदर वाले के लिए अगर हम दो देखते हैं तो इदर वाले के लिए क्रॉस में भई तो क्रॉस में है इस तरह से यह है डीयल और यह वाला है आड़ वेक्टर तो इदर डीयल क्रॉस आड़ जब करेंगे डीयल क्रॉस आड़ जब करेंगे तो हमारा इस डेरेक्शन में मिलेगा मिन्स ऐसे मिलेगा ये भी आपस में ऐसे पर्पेंडिकुलर होंगे ये मिलेगा डीवी तो इस तरह से ये डीवी डीवी मिले हमारा ये पॉइंट पी है यहां पे निकालने बोलो भाई यहां तक तो क्लियर था अरे बोलते जाओ भाई कुछ तो बोलोगे बोलो भाई इस ख्लियर है रिया अब इन दोनों में ये वाला एंगल थीटा था ये वाला भी एंगल थीटा था मैंने क्लियर कर दिया था भाई क्योंकि ये ग्रीन वाला ग्रीन वाले एक साथ 90 गी बिनाया है ये थीटा है अगर मैंने मैं वाला नाइंटी डीगरी माइनस फीटा है और ये वाला क्योंकि ग्रीन में 9 क करने न होंगे सबके db sin theta add करने पड़ेंगे इसलिए net field add point P निकालने हैं तो सारे db db को vectorially add करने हैं लेकिन सारे db के हम लोग अगर vectorially addition करें तो देख रहे हैं कि एक component cancelled हो जा रहे हैं और दूसरे component को add up कर रहे हैं cancel कौन हो रहे हैं डीबी कॉसीटा डीबी साइन थिटा को add करने होंगे तो विविल इंटेग्रेट डीबी साइन थिटा डीबी कॉसीटा cancelled हो गया है क्योंकि इसको रिजॉल करोगे एक vertically upward और एक rightward में डीबी साइन थिटा कि इसका भी आयेकर डीबी साइन थिटा ऑएंगे कंपोनेंड डीबी कॉसीटा वाले कंसीच हो जाएंगे उसी तरह से इस पूढ़े सार्कुलियर लूप में इसके डीबी साइन थिटा कंसल रहाएं और इसके ऑर डैमे cowboy कली या पोजिट एलमेंट सब डी बी कोस्त रेओं कांसील करते जाएंगे डी जाइं सिदा एड़ ओने है और जब सब डी वी साइंदिता एड़ हो जाएंगे तो नेट जो मिलेगा हमें वो डी बी साइंदिता का सम और किदर हो गए ये तो along the axis along the axis मिलेगा ठीक है अब इसी को evaluate कर देने हैं derivation आता है तो three marks का और result हमें इसका जो आता है वोड याद रखते हैं numerical के लिए तो ठीक है भई इसका अब हम लोग calculate करें कि db sin theta add करके कितना आता है ठीक है भई magnetic field निकालना चाह रहे हैं डीबी का value बोलेंगे डीबी का value बोला जाए भी एक element कितना field produce करेगा तो डीबी होगा म्यू नाट अपॉन फोर पाई आई इंटू डीएल क्रॉस आ तो डीएल का वैल्लू आर का वैल्लू और साइन नाइन्टी डिग्री डीवाइड़ बई आर क्यों यह हो गया तुम्हारा दीवी और यह साइन्थिटा जो है वो यह साइन्थिटा आया डीवी का वैल्लू जो है वो यह है क्यों मिनोड अपॉन फोर पाई आई इंटू डीएल क्रॉस आर अब डीएल और आर में जो एंगल है डीएल और आर में जो एंगल है वो है 90 डिग्री का हमेशा कोई भी डीएल और आर में अगर एंगल हम लोग देखेंगे तो डीएल और आर के बीच में एंगल है 90 डिग् यां कि रिंग ऐसे हैं कि आईसे सदील होगा और हमारा इसके पर्पेंडिकुलर कि देखो काले ये था ड्लौट में यह ट्रिंग है बही ठील है डॉट में और यह आरवेक्टर और बैक्टर ऐसे एक्टर में और हीट्र वेक्टर किये यह अगर दी यह वेक्टर है इधर और यह और वेक्टर है तो डील क्रॉस आर करेंगे इसके परपेंडिकुलर तो डील और और आर्मे कितना एंगल है 90 दिगरी का एंगल है तो बस 90 घी रख देंगे यह और साइन थीटा है इंट्रेट करने हैं तो इंट्रेट किया जाएगा जो कॉंस्टेंट वैलू है बाहर भी निकाल सकते हैं बाहर निकाल लेंगे तो मिव नौट अपॉन फोर पाई बाहर निकल जाएंगे आई भाई सारे एलमेंट के लिए सेम हैं बाहर निकल जाएंग DL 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 सबके लिए रहेंगे और R square क्योंकि एक R से 1R square में से RQ में से 1R cancel हो गया और यह साइन थीटा साइन थीटा का value तुम्हें रखना पड़ेगा यह हो गया I DL R से RQ cancel हो गया यह मिला और तुम्हें इंटेगेर्ट करने हैं सबके लिए साइन थीटा आएगा यहां खाली इंटेग्रेशन हो जाएगा मतलब साइन थीटा को भी हम लोग बाहर कर देते हैं ऐसे समझे आड़ स्क्वाइर साइन थीटा यह बाहर सिर्फ DL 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 रह जाएंगे हर बार के लिए DL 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 div value सबके DL value आते रहेंGे साइन थीटा सबके लिए वही आएगा I का value वही है R का value वही है Sबके लिए तो वही ara है सबके लिए सेम आ रहे है साइन थीटा का वैलू भी सारे अलेमेंट के लिए सेम है तो जो कॉंस्टेंट थे बाहर निकाल दिये और डील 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 इंटेगेट कर देने हैं बोलो यहां तक क्लियर हुआ अब डील डील एड करेंगे तो क्या मिलेगा भई डील मतलब डील का वैलू डील का वैलू फुरिये रिंग पर डीएल वैलू डील वैलू डील वैलू itad ke आर को हमने स्मॉल आर बोला है तो यह स्मॉल आर जो है वो एक्स डिस्टन्स पे अगर यह पॉइंट था तो यह आर है स्मॉल आर वो है कैपिटल आर स्क्वार प्लस एक्स स्क्वार यहां पर स्मॉल आर जो है सब के लिए वो है कैपिटल आर स्क्वार प्लस एक्स स्क्वार और DL DL add करेंगे तो 2πR मिलेगा, ठीक वह यहां पर हम लोग अब काम कर सकते हैं, क्या तो मिनोट आई अपॉन 4πR स्क्वाइर, आड़ स्क्वाइर का मतलब है, कैपिटल आड़ स्क्वाइर प्लस X स्क्वाइर, बिल्कुल ठीक बात है, और I upon यह हो गया, और साइन थिटा का वैलू, तो साइन थिटा का वैलू डाल लेंगे, चलो अलग से बाद में, और यह DL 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 कर रहे हैं, तो यह मिल रहा है हमें 2πR, यह इतना मिला, Magnetic Field at Point P का वैलू, अभी वैलू की ही बात कर रहे हैं हम लोग, यह वैलू की ही बात कर रहे हैं, क्योंकि वेक्टर लिखोगे, तो इधर डिरेक्शन भी लिखने पड़ेंगे, डिरेक्शन बाद में लिखेंगे, अभी सिर्फ वैलू वैलू, तो यतना आया, शलो, इसको अब हम लोग, और अगर लिखना चाहें, तो क्या लिख सकते हैं भई, और आगे बनाते हैं, तो इसको लिखूंगा, मैं मैंगनेटिक फिल्ड एट पॉइंट पी का जो वैलू आया, वो फाइनली आ गया, मू नाट आई, अपान फोर पाई, आर स्क्वेर प्लस एक्स स्क्वेर, साइन थिटा का वैलू, साइन थिटा का वैलू होगा, ये अंडर रूट आड़ स्कार प्लस एक्स स्क्वेर, ये साइन थिटा का वैलू डाला भई, और ये तू पाइर तो है, देखलो भई, फिट से देखलो, मून आट आई बैफोर पाई, ये स्मॉल आट स्क्वेर, साइन थिटा का वैलू, ये लिखा, और तू पाई अडील इं टू पाई आड़ स्क्वेर और डी नुमिनेटर में आ गया फोर पाई और आड़ स्क्वेर प्लस एक्स स्क्वेर का पावर थ्री बैट यह मिल गया और यह किदर मिला भई तो एलॉंग दर एक्सिस यह मैगनेटिक फिल्ड मिल गया रिजल्ट के फॉर्म में लोग इसको यह आ गया थी मास का डेयरी वेशन यह वगया समझो रिजल्ट तो खेहर अभी देडिवेशन आपके स्लेबस से हटा दिया गया स्लेबस क्या मतलब किक्षंद के पैटरन से हटा दिया गया है जानना तो है तो यह इतना आया एलॉंग दा एक्सिस लेकिन एलॉंग डिश ब से हैं ध्यान से समझ लेना वाहिं इस करेंड डारीक्शन के दर है उसके हिसाब से यह डिसाइड होगा कि बाहर की तरफ के अंदर की तरफ क evalu को तो इतना वैलू का फिल्ड होने है सब लोग ध्यान कि इतने वैलूं का फिल्ड होने आई वाई एकस डिस्टन्स पे और किधर होगा तो इसके लिए सॉठ कट मैंने बताया था हम अगर करेंटड। डिरेक्शन है थंब अगर current direction है तो magnetic field इस तरह से curl finger बताएगा direction current carrying wire तो circulate करता हुआ magnetic field circulate करता हुआ magnetic field यह है तो ऐसे है magnetic field बताया था वही इस तरह का magnetic field चलता है ऐसे और यह भी बताया था कि अगर ये current है जो curl finger हमारा current बता रहा तो यह center per का magnetic field current का direction अगर curl finger से indicate करें तो यह center पर का magnetic field यही चीजज भी use करेंगे देखो अगर यह है ऐसे तो curl finger से बताओ यह current दिखाओ तो यह center पर magnetic field बता देगा करेंट में हमारा ऐसे चल रहा है भई डार्क लाइन मतलब पास वाले में तुम्हारा ऐसे चल रहा हो पास वाले में ऐसे चल रहा हो तो दूर वाले में ये ऐसे जाएगा इसलिए वहाँ पर अगर देखें हम लोग वहाँ वाले पर देखें इस वाले में तो डॉट है इधर क्रॉस है डॉट है उपर क्रॉस है मिंस करेंट ऐसे चल रहा है तो बहुंद ऐसे चल रहा हो तो यह कर्ड फिंगर दिखाओ और इससे हमें थम्ब बताएगा magnetic field at the center and axis वैं सेंटर पर इधर होगा तो एक्सिस पर भी धर ही होगा इसका फिल्ड ऐसे है यहां पर फिल्ड ऐसे है यह current carrying wire तो यह है magnetic field और अगर हम लोग exact field की बात करें और जगह की भी तो यहां पर ऐसे field है यहां ऐसे field है यहां ऐसे field है इस तरह से इसके field दिखाए जाते हैं पूरा अभी दिखाई नहीं दिया होगा तुम्हें समझ में नहीं आया होगा अभी मैं बताऊंगा थोड़ी दिर में इसके ऐसे field होते हैं वहीं यह है करेंट केरिंग लूप मतलब यह है करेंट ऐसे है करेंट ऐसे चल रहाँ करेंट तो इस डेरिक्शन में है field सेंटर पे सेंटर पे तो भाई इसी डेरिक्शन में होगा फिल्ड इस तरह से इसके field है ऐसे पास में जब यहां पर देखोगे end पे तो सेंटर पे है ना इससे पास में देखोगे तो यह वाला इफेक्ट दिखाएगा और इसको बेंड करा लेगा अब कैसे मैं दिखाऊं थ्री डैमेंशनल इसको थ्री डैमेंशनल की कैसे होगा नेक्स लास में अडिमेंशन से दिखाऊंगा इसमें तो यह ज्यादा क्लियर होगा तुमें अभी ऐसे नहीं क्लियर होगा अभी यह समझो बस कि सेंटर पे फिल्ड किस डैक्शन में होगा ऐसे चल रहा है करेंट तो यह इस डैक्शन में है अगर करेंट ऐसे चलने लग जाए ऐसे मिंस उपर में क्रॉस और नीचे में डॉट अगर ऐसे चलने लग जाए तो फिल्ड इधर हो जाता तो फिल्ड इस डैक्शन में हो जाता अगर इसी को मैं ऐसे दिखा दूँ, ऐसे, ऐसे करेंट चल रहा हूँ, दूर वाले में downward, इसका animation दिखा दूँगा next class में, तो उसमें ज्यादा समझ में आएगा तुमें, ऐसे अगर हो, तो इसका field किदर होगा भाई, तो उस direction में होगा, तो इसका is direction में आएगा, और इसका field हमारा यह ऐसे चलेगा, इसका field भी इस तरह से, यह वैसे ही है, ऐसे चलेगा, इस तरह से, इसके field ऐसे निकलेंगे, एग्जेक्ट तुमें थ्री डेमेंशनल रिप्रेजेंटेशन, तो भाई, नेक्स्ट लास में तुम देख पाओगे, समझ पाओगे, अभी के लिए यह है, current अगर हमारा ऐसे चल रहा है, फ्रेंट वाले में तुम्हारे सामने वाले में downward current और दूर वाले में upward current, तो ऐसे जब होगा, ऐसे ब होगा तो इस डेक्षन में field at the center and axis और जब ऐसे current चलेगा, ऐसे करें पास वाले में अपवर्ड, दूर वाले में डाउनवर्ड, पास वाले में डार्क लाइन में अपवर्ड और दूर वाले डाउनवर्ड, तो ये इस डिरेक्शन में फिल्ड प्रोड्यूस करेगा, अब ये इधर बेंड कैसे हो रहा है, वो मैं एनिमेशन से लेक्स पता लग चुका है तुम्हें तो एक्सिस वाला ध्यान रखने है ठीक है हमने एक्स एक्सिस पर यह फिल्ड मिल चुका है अब इसका मैं स्पेसल केस थोड़ा और डिसकस कर दूँ देखो भई थोड़ा होजया भैं इसका है इसके स्पेसल केस यह कि अगर हम लोग इसके बेसिस पे सेंटर पे पहुझे निकालना चाहे है तो तुम बताओ भई तुम्हें तो ऐसे भी पता है सेंटर कितना फिल्ड कोई भी क्रेंट ए tastलूप अ करता है कोई भी करेंड केरिंग लूप अपने सेंटर पे कितना फिल्ड प्रडूइस करता है बाई बताओ बोलो पर सेंटर पर कितना करता है बाट सब्सक्राइब पढ़ाय तो है मिन आपन फोर पाई आई डिवाइड बाई रेडियस और एंगल कितना अरे आर्क का ही तो इस्पेसल केस है यह आर्क का ही इस्पेसल केस है फुल सरकल बताया था लास्ट क्लास में एंगल यूज होगा टू पाई इसलिए क्या मिल जाएगा भई तो मिव नॉट आई अपन टू आर्ट यह मिला हमें समझते हैं तो बहुत अच्छी बात है बाई जब इतना समझते हैं तो फिर अब इस वाला जो रिजल्ट है इस रिजल्ट के बेसिस पर हम लोग जानना चाहें तो इस रिजल्ट के बेसिस पर निकालना चाहते हैं वैसे तो हम लोग पता है सेंटर पर कितना फिल्ड होता है बट ये result का अगर हम लोग यूज कर लेना चाहें तो बताओ तो इस result से देखो मैं दिखा रहा हूँ magnetic field चाहिए center पे तो axis पे यहां थे x distance पे x का value और कम करो x का value और कम करो x का value जब 0 कर लोगे जब x का value 0 कर लोगे तो center पे पहुंच जाओगे मैं center पे निकालने के लिए तुम्हे x value 0 करने पड़ेंगे तो center पड़ का field मिल जाएगा ठीक है भई तो कैसे मिल जाएगा ज़रा देखा जाए तो center पड़ का field mu naught upon 4 pi i into 2 pi r square i into 2 pi r square divided by x का value 0 कर दें तो क्या हो जागा r का power 3 by 2 हो जाएगा r square का power 3 by 2 r square का power 3 by 2 का मतलब होता है r square का power 3 by 2 का मतलब 2 to cancel जाएगा r q हो जाएगा it means यह कितना हो जाएगा तो mu naught upon 4 pi और i into 2 pi r square divided by r q और r q होने का मतलब कितना हो गया तो R² से यहां R Q को हम लोग cancel करेंगे और बज जाएगा कितना दू पाई से यह एए मी नौट आई भाई टू आर आएगा सेंटर पे बोलो भाई ठीक है इसका मतलब यह जो रिजल्ट है वो बिलकुल करेक्ट है एक्स का किसी भी वैल्लू आप चाहते हो एक्सिस पे कहीं भी निकालना आप इसली निकाल सकते हैं इसको यूज करके जितने भी डिस्टन्स पे निकालना चाहो आप इसका एक स्पेस्पेसल का तो तुमने देख लिए भी exact lyric करके आट दे सेंटर अब एक्स का वैलू इनफाइन निकालना चाहिए तो मैस का वैलू क्या होजाएगा तो मिनिधूर आई-ठोपाईhesion में रोसुम दें आर हो जाए तो उस condition में जो x square plus r square denominator में है this will be approximately क्या x square ही रह जाएगा क्योंकि x तो 2 करोर है और r तो बिचा रहा है एक मीटर है तो यह हो जाएगा x square का power 3 by 2 यानिकी x cube और जब x cube हो गया और x very very large है तो यह वला हो जाएगा tending to zero यह हो गया इतना समझो limit x tending to infinite जब x tending to infinite है तो हमें मिल जाएगा very large distance पे tending to zero field मिलेगा होना भी चाहिए और कहीं current carrying wire chain नहीं में उसका field यहाँ थोड़ी मिल जाएगा डेली में नहीं मिल जाएगा नहीं मिलेगा इसलिए यह 0 तो होना ही चाहिए अच्छा भई तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे fixed value है अगर इसका हम लोग question में आ जाता है कई बर graph का option detect करने हैं कि magnetic field दिखा रहे हैं और इधर x दिखा रहे हैं x equal to zero मतलब center पे x का value zero का मतलब हो गया center of the ring large distance पे चलते जा रहे हैं बरते जा रहे हैं यहां देख रहे हो इस तरह से यह field है यहां जब center पे डाल रहे हैं तो हमें कुछ field value मिल रहा है center पे हमें field value कितना मिल रहा है भई तो मिल रहा है और जब very large distance पे जा रहे हैं तो जीरो मिल रहा है इसका मतलब कि धीरे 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 यह डिक्रीज जरूर हुआ होगा तभी यह very large distance पे जाकर करके टेंडिंग टो जीरो हो जा रहा है कि तो इस तरह से इसका magnetic field हम लोग समझेंगे कि इस तरह से ऐसा करो दिखा सकते हम लोग magnetic field का variation as a function of x रिंग से जितना अवे जाते जाएंगे उतना हमारा कम होता जाएगा चलो कोई बात नहीं है यह आप याद रखना result यह result very very important है अब इस पर देखो question और कैसे आता है यह भी मैं बता दू तब फिर मैं क्योंकि बायर से आप्लिकेशन पर हम लोग अलमस्स दो क्लास लगा दिए इस पर और ऐसा question आता है देखो फिर मैं तुम्हें दिखाओं इसका चलो इसको result को भी यहां रखते हैं देखो कई बार ऐसे आता है बोर्ड में बहुत बार आया है कि एक रिंग यहां दिखा दिया और एक रिंगे यहां दिखादिया है कि चलाओ यह इसका रेडियस है अलोल ऑड इसका भी रेडिय सका दीया और और इसका डिस्टन माद लोयां अधर सकुछ यार ले ले लिए पूर्णा क mira कितना पिपॉइनमें एक तो पाइक कैसे निकाल लेंगे और दोनों में current का value same भी ले सकता है, different भी ले सकता है, radius भी अलग-अलग हो सकता है, यह distance भी अलग-अलग हो सकता है, करना क्या है, कुछ नहीं करना है वही, इसका current यूज करके, इसके axis पे 3R distance पे, x का value यहां पे हो गया 3R, यहां magnetic field निकाल लेंगे, वो होगा इस direction में, चाहे इस direction में, मतलब along x-axis होगा, चाहे इधर हो जाए, चाहे इधर हो जाए भाई, जो भी होगा, along x-axis होगा, इसका magnetic field कितना होगा, तो magnetic field निकाल सकते हैं, कितना भाई, तो mu node upon 4 pi, और इसका current है, माल लो I1, ठीक भी यहां, I1, और कितना तो 2 pi r1 square, divided by, r1 square plus x square, तो x हमारा 3 r है, power 3 by 2, जो value दिया रहेगा, x का जो भी value दे दिया है, r1 था, अगर radius, तो r1 radius, अगर r radius है, तो r radius ही डाल देंगे, मतलब आपको समझ में आना चाहिए, अब मैं same radius लेकर के निकाल दो, तो वो तो special case हो गया, यहां r1 भी हो सकता है, इधर r2 भी हो सकता है, तो झाल का जो value है, radius का जो value है, रख कर के निकाल लो भाई, current हमारा अगर ऐसे चल रहा हो, तो यह direction, अड़ ऐसे चल रहा हो, तो यह direction, जो भी होगा, x-axis पे हो COM, इसका क्या होगा भाई, तो इसका जो भी होगा y-axis पे होगा, upwards हो जाए, जाहे downward हो जाए, जो भी होगा, y-axis पे और वो कितना हो जाएगा तो वैसे ही निकालेंगे मिनुट अपान फोर पर रिजल्ट पता है तुमें आई का वैलू अगर सेम है तो आई आई दोनों में हो जागा ने तो यहां आई वान है तो इधर आई टू है कोई बात नहीं आई टू का वैलू रख दोगे तू एम्पे सब्सक्रेशन मतलब यह मात्तु देशनने अगी का नेगे तूह तुर्स खेक्से करेंगे टेक कितनेब्लश watts और देए जतंटर अब दोनों में से कोई बी इसका हिंदोनों में से कोई हो इसका इंदोनों हो आपस में पर पेंडिकूलर ही हो ici हैं इसलिए net field at point P क्या हो जाएगा वही तो अंडर रूट BX का स्क्वार प्लस BY का स्क्वार यह जो वैल्यू आ जाएगा वो तुम्हारा answer हो जाएगा थ्री मार्क्स का question बहुत बार बोड में पूछा गया है कभी-कभी ऐसा भी होता है यह विजरा सुन लो कि इसमें एक लूप है तो यह है फिल्ट अब इसमें बोले के नहीं बहुत में तो हमने लूप बना रखाए इसमें नंबर अफ टर्न है टैन टेन टर्न है टैन बार करेंट ऐसा आसा चल रहा है क्योंकि वाईर टैनलूप बने हुआ एक लूप यहां पर रहा है तू टेसला दूसरा लूप भी टू टेसला तीसरा लूप भी टू टेसला एसे एसे दस बार अगर है नमबर ऑफ टेन जो अगर 10 है तो 10 से मल्डिप्लाइब करने पड़ेंगे और अगर इसमें number of turn माल लो यहाँ पे end to यह अगर माल लो 20 है तो भाईया इसमें 20 से multiply करने पड़ेंगे और ये वाला पुरा यूज़ करके इसमें निकालने पड़ेंगे net field बोलो भाई clear हुआ तो ऐसा कई वर पूसता है इसमें number of turn बढ़ा देते हैं लोग एक लूप होगा तो एक का ध्यान रखना अगर number of loop जादा होंगे तो multiply कर देंगे यह है total number of loop in the current carrying coil ठीके वही ऐसा question अब हो जाएगा बोलो हो जाएगा चलो अब मैं next topic पर चलता हूँ homework में दिया था कुछ question आज के बाद आप solve करेंगे तो हो जाएगा अब देखना हम लोग को anpaire's law बहुत टाइम ले लिया हमारा बायर्ट सवयठ लो अब देखेंगे एंपर स्वयच लो एंप्यार्थ लो अनलोगी औफ गौस लौ अब आप लोग एनलोगी आफ सम्झो कूलम्स लोग कुलम्स लाज फिल्ल निकलता था बैट से भी फिल्ड मिलता है एंपेर से सरकुटल लग इसको बोलते हैं को आप एंपेर सरकुटल लोग इनका क्या कहना था भई कि कोई एक क्लोज लूप लूग लें और मैंगनेटिक फिल्ड है यह मैंगनेटिक फिल्ड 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 यह निकालें, यहां पर जो magnetic field present है, बी.dl, यहां जो magnetic field present है, उसका बी.dl, फिर बी.dl, बी.dl ऐसे निकालते जाएं, सबको add करते जाएं, बी.dl, बी.dl, यहां का बी.dl, यहां का बी, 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 इस तरह से बी.dl, भी डोडी एल हर जगह पर करते जाएं क्लोड लूप बनाएं तो यह आएगा मिन नौट इन्टू करेंट इन क्लोजड वाई दर क्लोजड लूप गॉसलो होता था इधर एंपियर लॉप गॉसलोप में गॉसलो में होता था क्लोजड सर्फिस मतलब ईट दीयस इडाइभ एडीयस ऐसे करते थे यहां पर이가 वीडर दीएल उर्ट दीर यहाँ पर होता है क्लोजड लूप क्यों हुआ कि ऄल कर रहे हैं, क्योंकि DLDL से close कर रहे हैं, यहां पर DSDS area एडिया से close करते थे, इसलिए, यहां electric field है, तो यहां पर magnetic field है, closed loop बनेगा, DLDL से close करेंगे, तो close loop बनेगा, DSDS से close करेंगे, तो close area बनेगा, close surface area बनेगा, जिससे की volumeross होगा, area एडिया से लेंगाम से बाँड करें तो एक एडिया इनकलोज को ड दियल्ड लूप का यह लूप बना इधर होता है वहन अपॉन इपसलें नोट टाइम से चारजन क्लोस्ट तो इधर वन अपॉन अपॉन ऐसलें नोट तो इधर क्या ओगे मिनाथ याद होगा क्योंकि वन अपॉन तो इह वला हो जागा मियू नॉट यहां करेंट से करेंट इन क्लोज यह चार्ज अंक्लोज तो इसका स्टेटमेंट क्या होगा तो यूँ डोट्टिय का नाम है सर्फेस इंटेगल मत्मेटिकल नेम क्या है सर्फेस इंटेग्रिल युए ओ उफ इलेक्ट्रिक फिल्ड जिसको के ऐम लोगई दो बहुत है फ्लॉक्स इसका LOVE में नाम दिया हमने फ्लॉक्स और इधर क्या है भई तो इसका भी mathematical name है surface integral का बदले में किसको बोलते हैं line integral किसका भई magnetic field का और इसका physics में कोई special name नहीं है इसलिए amperes lock का statement क्या बनेगा the amperes lock a statement बनेगा लिखलो line integral of magnetic field for any closed loop is mean order times total current in closed by the closed surface is closed surface का भी एक नाम है close surface जैसे उधर close surface का नाम था Gaussian surface नहीं क्लोज लूप लिखेंगे करेंड इंक्लोज बाइदा क्लोज़ लूप कॉर्ड amperes लूप ऐसे close loop का लूप एंपर लूप जैसे दर गौसियन सर्फेस बोलते थे इधर amperes loop या एंपेरियन लूप एंपेरियन लूप बोलते हैं तो इस इस दे स्टेटमेंट ओफ amperes circuter law circuit कर रहे हैं circuit मतलब circulating कर रहे हैं circuit रेक्टेंगल से भी close लूप बना सकते हैं DL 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 करते करते जाएंगे और एक बार वी दियल हो जाएगा फाइनली तो वह होगा मूनट इंटू करेंट इंग्लोस्ट अब कन्फूजन बात करेंगे हम लोग करेंट इंग्लोस का क्या मतलब है बोलो यहां तक क्लियर है अभी स्टेटमेंट तो क्लियर हुआ रिपीट क्या करें भाई अभी तो इसका आधा पार्ट हुआ है अभी तो मैंने स्टेटमेंट जस्ट बोला है करेंट कैसे इंग्लोस करेंगे वहां तो चार्ज इंग्लोस करना होता था देख लेते थे भाई कि इस क्लोस्ट सर्फिस के अंदर कितने चार्ज आए उनका सब्डाइब डियल करते जाओ करते जाओ क्लोड लूब ना तो सब बीड़ डियल वीड़ डीड़ जब सारे इंटेग्रेट हो जाएंगे फॉर एक लोडू तो इस विल बीकुल टू मिवन ओन्ट यानि पर दमीबलीटी टाइम्स करेंट इंग्लोस्ट करेंट इंक्लोज by the amperes loop amperes loop के अंदर से जो current जाएंगे वो count होगा जैसे Gaussian surface के अंदर जो charge होते हैं बाहर वाला नहीं count होता वैसे यहां भी अंदर वाले current ही count होँगे कैसे count होँगे वो जरा समझो यह अगर तुमने amperes loop लिया मतलब मतलब यह हुआ कि तुमने b.dl ऐसे किया b.dl ऐसे किया b.dl ऐसे b.dl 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 करते जा रहे हैं इधर close इधर हमने dark दिखाया मतलब pass वाला तुमारा और तुमसे away गए तो यह ऐसे कि horizontal में dot वाला दिखा रहे हैं horizontal में जो दूर वाला है dot वाला मतलब तुम यह समझो डी ल, डी ल, डी ल, डी ल, डी ल, ऐसे कर रहे हैं जो पास वाले में राइट वर्ड जा रहे है d.l, d.l, और जब दूर आ गए तो left वर्ड, d.l, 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 तो यह दूर वाला में तो डॉर्ड डॉर्ड दिखा थे हैं करते जा रहे हैं तो जब पूरा क्लोज कर लेंगे d.l, d.l, d.l करते करते तो इस लूप के अंदर से जो करेंट निकल रहे हैं या जा रहे हैं यह करेंट है मानलो आई वन आई टू आई टू आई है यह प्वाय जा रहा है यही वाला इवन यह आई टू एकिजोँ आई तो थो यह वह यहाई-3 ऑपड जा रहा है आई-4 दिखाएंगे इस तरह से इस लूप के अंदर से कुछ करेंट चले गए और कुछ बाहर के भी है तो इसके लिए जब लिखेंगे हम लोग B.DL B.DL इसके लिखेंगे ऑफ़ेंगे एमपेर स लौ जब लिखेंगे तो ऐसे लिखेंगा वई B.DL B.DL करते जाएंगे बीड़ो DL B.DL ऐसे करते जा रहे हैं मालो कि भी डौड इल भी डोड इल हो रहा है करते जा रहे हैं भाई फाइयली करते करते वापस भी हम लोग वी डूर्य lol ली डूर्याल करते करते वापस यहां आ गय सो तो येसे चल रिप आपने लूसे लूपीं कर रहो है वी दोट यू दोड बे चल रहे हैं ये लूपिंग ट्रहाँ हूं बीडो डियल बीडो डियल ऐसे कर रहे हैं बीडो डियल बीडो डियल तो यह लूपिंग सेंस करल फिंगर से घुमाओ तो थम बताएगा पॉजितिव करेंट का डिरेक्शन अगर हम लोग लूपिंग ऐसे कर रहे हैं ऐसे कर रहे हैं करल फिंगर ऐसे घुमाएंगे तो जो थ एक्षन पॉजिटिव करेंड का डिरेक्शन थम बताएगा लुपिंग सेंस अगर ऐसे है ऐसे लुपिंग कर रहे हैं तो यह है हमारा पॉजिटिव करन तो जो निकलेंगे पॉस्टिल लेंगे जो अंदर जाएंगे वह निगेटिव यह समझो ऐसे यह है लूप बी डोडियल बी डोडियल बी डोडियल बी डोडियल बी डोडियल बी डोडियल करते जा रहे हैं तो ऐसे लूपिंग कर रहे हैं तो यह है पॉस्टिव अगर ऐसे करते कि बी डोडियल बी डोडियल बी डोडियल बी डोडियल बी डोडियल बी ड वाले में राइट वोड तो बीडोड डील बीडोड डील कर रहे हैं यह है पॉजित जो निकलेंगे इधर अपवर्ड में वह सब पॉजिटिव लिए जाएंगे इसलिए यहां पे हो जाएगा आईवन निकला है भई आईवन पॉजिटिव यह तो भई बैकार है यूजले से बाहर वाले काउंट नहीं करना आई तू यह भी तो निकल रहा था वही प्लस आई टू आई थ्री यह अंदर जा रहा था इधर वाले को हमें लेने हैं पॉस्टिव इदर वाला पॉस्टिव होगा तो आई 3-3 माइनस आई 4 निकल रहा है भई आई 5 नीचे आ रहा है तो माइनस आई 5 आई 6 काउंट करने की जरूरत नहीं है तो लूप के अंदर से जो करेंट होंगे उन्हीं को लेने हैं किस डिरिक्षन में पॉस्टिव लेने हैं तो भाईया लूपिंग सेंस ले लो आप जिधर जाना चाहते हो बी डॉट डियल ऐसे ऐसे करना चाह रहे हो कर्ड फिंगर के लो तो यह बताएगा पॉस्टिव अब मान लो ऐसे हैं ऐसे लूपिंग कर रहे हूं और यहां पर यह है करेंट आई वन यह है करेंट आई टू यह क्रॉस में करेंट आई थ्री क्रॉस में करेंट है आई फोर डॉट में करेंट है आई फाइफ और इधर क्रॉस में करेंट है आई शिक्स तो इसके लिए जब बीडोडीयल बीडोडीयल कर रहे हो बीडोडीयल बीडोडीयल ऐसे कर रहे हो यह तो ऐसे कर रहो बीडोडीयल तो यह वाले को पॉस्टिव लेंगे तो इसके लिए क्या लिखोगे भई a.k.m. not into current enclosed तो dot वाले को क्योंकि looping sense तुम्हारा ये है तो ये है positive direction तो dot वाले जुए है वो positive ये है वाला ये वाला positive तो यहां होगा i1 plus i2 minus i3 — i4 बाकी का लेने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि बाहर है उसको नहीं ये मिल जाएगा इसके लिए कि बॉला भाई क्लियर हुआ कि लाइन इंटेग्रल ओफ मेगनेटिक फिल्ट फॉर एनी क्लोज लूप इज मिनो टाइम्स टोटल करेंट इंग्लोज बाइद लूप कॉल्ड एंपेर लूप एक सर्कुलर हो सकता है एंपेर लूप एक रेक्टेंगल हो सकता है जैसा कन्विनियंट हो ऐसा हो सकता है जिस तरह से गॉसला वैसे ये भी गॉसियन सर्फिस में भी हम लोग अगर ध्यान देते थे याद होगा तो गॉसियन सर्फिस कैसा लेना चाहिए भई तो गॉसियन सर्फिस ऐसा लेना चाहिए कि हर एडिया एलमेंट हर एडिया एलमेंट चाह या तो पर रलेल टू इलेक्ट Bluetooth हो सच डियाट की एंगल हमारा क्या मिले हो जाए तो हमें तीटा is parental हो जाए तो हमें से Hemlo कर पाएंगे मतलब गौसीन इल्हेच का ऐसा सिलेक्शन करतंब करना चाहिए यह सच डैट की एरिया एलमेंट्स चाहे हमारा पैरलल होता रहे है या परपेंड़ेकुलर होता रहे है या इन्हीं दोनों से बना रहे हैं किसी भी एलमेंट पर हमें इवल्वेट जब डूर्ट येस करेंगे तो यह इवल्वेट करने में कोई प्रॉब्लम ना आए यह चला सब्सक्राइब की हर एरिया एलमेंट हमारा फिल्ड के डिरेक्शन में ही रह जाए अगर हमारा इस तरह से लीनियर वायर होता था और ऐसे फिल्ड जब निकलते थे तो हम लोग सिलिंड्र कर लेते थे गौसियन सर्फिस तो इसी कंडिशन को सटिस्ट्टाइब करने के सब्सक्राइब करने में हम लोगों को ध्यान रखना चाहिए कि जितने डियल है वह चाहे तो मैगनेटिक फिल्ड के पैरलल में आते रहें यह जितने डियल है पर पेंडिकुलर वाले से आते रहें पर पेंडिकुलर मैगनेटिक फिल्ड के आए तब भी इनसे बना होना चा करने हैं तीन चार एप्लिकेशन पढ़ने हैं वह हम लोग दीरे-दीरे करके जानेंगे तो आप इस कॉंसेट को भी पैचान लेंगे जिस तरह से गौसलो समझते हैं वैसे यह भी समझ जाएंगे चलो आज सबसे पहले यूज किया जाए इसका एप्लिकेशन नमबर वन लिको लिको भाइए आपलिकेशन नमबर one मैंने टिक विल्ट डीटू एक स्ट्रेट लॉंग वायर अज़ेटल लॉंग वायर लॉंग वायर है इसके चलते हमनों निकालना चाहते हैं तो डॉट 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 यह स्ट्रेट लॉंग वायर है इसके लिए निकालना चाह रहे हैं करेंट करेंग वायर है करेंट इससे हम लोग और डिस्टेंज पे निकालना चाहते हैं मैगनेटिक फिल्ड इस पॉइंट पर मैगनेटिक फिल्ड निकालना चाहते हैं तो ठीक है वई स्पेस बनाया जाए निकाल देते हैं अच्छा वई तो इसमें खोपड़ी खोपड़ी ज़्यादा काम करेगा अगर मैं इसका एनलोगी तुम्हें सिखा दो थोड़ा सा पहले दिखा दूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कोई एक चार्ज है इसका इलेक्ट्रिक फिल्ड निकालना चाहते है आर डिस्टन्स पे कैसे निकालते थे भई कैसे निकालते थे यहां से यहां आर डिस्टन्स पे निकालना चाहते है तो दो मिधड होता था तुमारे पास कौन कौन भई या तो कूलंब्स लो होता था याद होगा एक तो होता था हम लोग यहाँ पे कूलंब्स लो का यूज करके भी निकाल सकते हैं वो कैसे भई तो इलेक्ट्रिक फिल्ड होता था फोर्स निकाल लो कूलंब्स लो से डिवाइड़ बैटेस्ट चार्ज करो अच्छा भई ये तो मिल जाता था दिल्कुल मिल जाता था इसका दूसरा मेथड़ भी होता था क्या भई गॉस लॉस है वो कैसे तो आर रेडियस का एक स्फेर ले लो विद सेंटर क्यों चार्च अब ऐसे कंडीशन में इसका जो इलेक्टरिक फिल्ड था वो इस तरह से था यह लोग गोश्रोड अप्लाई करके और काम कर सकते हैं तो यूजिंग फोमेथट वोता था उसंत तो उसमें क्या करते थे थो ओस्टर्ड ले लिए और काम इंगे भई तो इसमें क्या देखा कि एरिया एलमें्ट मिल्ट ऑंपर यहां पर ऑडront इक है तो यहां भी है है यहाँ से मंट तो एलेक्टर्ىHow टीनिट्रिक का मैंनी टूड कॉस्ट गरींडिकीर को सिरो नियूट करेंगे के चारज इन कर से नमपे ओनली कुंग है और हम लोगों ने देखा कि इलेक्त्रिक तो तो सेम वालू का है तुसको बाहर नेकालो डिस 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 इंतेगेर तर्ट करें और चौ्स जीरो सब के लिए तो कौस जीरो भी समझे बाहर निकल गया रहाए उट भाए्प ने रहा है कोई बात नहीं है वन दिखता नहीं ह यह हैं और यहां से हम लोग उने दिखाला कि बढ़ी हe का मैंंगर इस डीयस का वैलू यह da Harsh का वैलू इस यह जब साड़े अड recommend है तो टोटल सर्फेस एरिया कि टोटल सर्फेस एरिया स्पयर का टोटल सर्फेस का वैलू मिल गया कितना वही तो क्यू अपन फोर पाई एपसाले नौट और स्कुरेर कि तो भाई दो तरह से होता था चाहे गौसलों से कर लो या इलेक्ट्रिक फिल्ड से कर लो कि तो दोन्合क एकोडिंगली हम लोग निकाल लेते थे मिल जाता था यह कितना था इलो यह सब्सक्राइब निकाला दोन मैं ठाट से किग्सलों से निकाल लो या तो फिर खूलं सो से निकाल बर इलेक्ट्रिक फिल्ड, same situation, same situation, magnetic field निकालना चाहते हैं, due to straight long wire, magnetic field निकालना चाहते हैं, due to straight long wire, तो ठीक है भई, इसको निकाला जाए, तो यहाँ पे भी वैसे ही दो मिथड हो जाएंगे, ध्यान देना भई, यहाँ पे भी दो मिथड से हम लोग निकाल सकते हैं, अब सब लो तो भई, बैयोर्ट से वर्ट लो से, तिछले दो क्लास से यही पढ़ रहे हैं, बैयोर्ट से वर्ट लो, इससे कैसे भई, तो हमें पता है, आर डिस्टेंस पे निकालना हो, due to straight wire, तो एक formula भी हम लोगने डेवलप कर रखा है, तो यह वाला 51 हो जाएगा, almost 90 डिगरी, इध तो कितना हो जागा भई, तो मू नॉट अपन 4 पाई, आई डिवाइड़ भई, परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो वही तो आ रहे है, और कितना भई, तो साइन 90 डिगरी, लस साइन 90 डिगरी, इस विल भी एकल तो कितना, 1 प्लस 1, 2 हो गया, मू नॉट आई अपन 2 पाई यह हो गया, मैगनेटिक फिल्ड, एड़ पॉइंट पी, टू हो गया, वन वन तू से, फोर कैंसल होगा, टू बंद गया, यह मिल गया, भई, मैंगनेटिक फिल्ड, अकॉर्डिंग टो बायर्ट सवाट लॉट, ठीक है बही, यह तो आप समझ रहे हैं, बायर्ट सवाट ल दूसरा मिथड है हम लोगों का कि हम लोग अब निकालें यूजिंग एंपियर स्लॉग यूजिंग एंपियर सर्कृटल लॉग वह कैसे तो ठीक है भई जिस वायर के लिए मैंग्नेटिक फिल निकालने थे लॉग वायर करेंट केरिंग लॉग वायर है ये बैवर्ट से वाट से निकाल चुके हम लोग आर डिस्टन्स पे निकालना था वई तो आर डिस्टन्स पे निकालना था तो आर डिस्टन्स के लिए हम लोगोंने क्या करने होंगे तो R distance पे यह point P है अब हम लोग इसके चलते पहले magnetic field पहचाने तब ही तो gauss law का कैसे Gaussian surface कैसे लेते थे तो electric field का nature पहले जाने की radial है की uniform field है उस हिसाब से लेते थे वैसे यहाँ पे magnetic field को जाने उस हिसाब से amperes law लेंगे क्योंकि हमें लेना ऐसा है कि B हमारा चाहे parallel 2DL मिले या perpendicular 2DL मिले या इनके combination से मिलता रहे कुछ जगा parallel कुछ जगा perpendicular ऐसा अगर मिले तो काम असान हो जाएगा तो equation लिख पाएंगे तो इसके लिए हम लोग क्या करें पहले field पहचाने तो तुम्हें पता है मैंने बताया था भई हम अगर current direction है तो इसमें circulating field होता है ऐसे field होता है magnetic field तो ऐसा रहता है हमें पता है भई तो इसका field तो इस तरह करेगा इसका field हमारा ऐसे है इस तरह करें तो भई magnetic field होता है तो हम लोग कैसा एंपियर स्लूप लें तो भई एंपियर स्लूप ले लो इस तरह करें ऐसा ले लो यहां पर निकालना चाहते हूं तो ऐसा एंपियर स्लूप ले लो एक क्योंकि field भी ऐसा ही है तुमारा field यहां पर तो इसी तरह का होगा field तो भई ऐसा ही होगा तो ऐसा ही प्रूस होता है सबको पता है कि ऐसा ही फिल्ट प्रूस होता है इसका फिल्ड ऐसा ही तो हता है, इस तरह चलता है भाई इसका फिल्ड, तो जब ऐसा फिल्ड है तो क्यो न हम लोग ऐसा ही ले लें, कि इस से फायदा क्या हूगा भाई, तो यहाँ पर फिल्ड जिस डारेक्शन में होगा, उधर ही Dvals होगा, बी डोडियल बी डोडियल बी डोडियल अगर लेंगे हम लोग बी डोडियल बी डोडियल जब करेंगे तो फिल्ड भी हमें उसी डायरेक्शन में मिलेगा और डीयल भी हमें उसी डायरेक्शन में मिलेगा तो इसका फिल्ड भी तो भीया ऐसा ही है फिल्ड भी ऐसा ही है तो तो यहां पर देखो के तो भी इधर है और डील भी इधर ही है यहां पर भी देखेंगे तो वैसा ही हाल है दोनों की डिरेक्शन में यह इधर और डील बीदि इज इन द सेम डिरेक्शन आज डैट आफ डीएल तो जो डीयल लेंगे इस लूप के लिए वह हमारा भी के डिरेक्शन में है तो अब हम लोग एंप्यर स्लोग अप्लाई करें बी डॉट डीयल बी डॉट डीयल इस इकल टू मुनॉट इंटू करेंट इनक्लोज करेंगे और यह अगर करेंट कैडिंग वायर है इसके स्राउं इसको हमें क्या करने पड़ेंगे तो इसको हमें इंटेग्रेट करने पड़ेंगे को आगे बढ़ेंगे बी का वैल नलो तो भाई बाई symmetry एवरी वैर सेम होगा वैल तो सेम होगा बाहर निकाल लेंगे डील डील का वैल करते चलो कॉस्ट जिरू डिगरी कॉस्ट बान आब निकल कि पूरे हट जाएगा यह तो इतना दूर नहीं मिठता है चलो कोई बात नहीं है तो बीड़ोडील बीड़ोडी करेंट इंक्लोज कितना तो भाई यह है करेंट केरिंग वायर हम लोगों ने इसका फिल्ड जो ऐसे होता है सर्कुलर हम लोगों नहीं यहीं तो एंपर लूप भी ले लिया इसलिए बीड़ोडील बीड़ोडीय ऐसे हो रहा था तो भाई इसके अंदर से जो करेंट जाए तो वही तो आई करेंट ही तो जा रहा है और तो कोई है नहीं ही है तो करेंट इंक्लोज विल बी एक्वल टू आई करेंट इंक्लोज कितना हो जाएगा तो यह यहां तक पहले मुहर लगाओ यहां तक स्टैंप लगेगा तभी आगे बढ़ पाएंगे बोलो भाई पहलवान रोसन क्लियर है यहां तक भूवनेश अरे भूवनेश क्लियर है एक ता जिराग रखोई तो कुछ तो बोला कर भाई बोलने से ही तो एनर्जी मिलता है तो यह यहां तक आगया अब देखो बी का वैलू बाई सिमेटरी सेम है भाई सेम रख दिया DL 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 & DL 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 k value DL k value DL क value DL क value add करते जाएंगे तो क्या मिलेगा circumference क्या मिलेगा तो है DL value DL value तो क्या मिलेगा 2 πाई आर circumference मिलेगा यहनि सरकल का circumference is equal to mu not into current in closed eye so magnetic field का value हो गया भाई कितना में नॉट अपॉन टू पाई आर यह हो गया वैलू जो उधर आया था बार्ट सवाट लॉसे वह इधर आगया एंपिर्स लॉसे भी यहाँ भी जिधर B है उधर ही DL है दोनों का दोनों same direction में, B का direction वही है जो DL का direction है हर जगा वही है हम लोगोंने ampere slow use किया और ampere slow के statement लिखा वैं और लिख करके ये ऐसे कर लेंगे बोलो भई ठीक है यहां तक आगे बढ़ा जाए एक तो समझ में आ गया क्या रोल है एमपेर्स लॉका ये भी समझ में आ गया तुम्हे हटा दे इसको बोलो भई हटा दे जो उपर हम लोग उने देखा था गॉसलो और कूलम्स लो कूलम्स लो देखा और गॉसलो देखा गॉसलो में भी ध्यान देना चाहिए कि जो डियस है वो हमारा इलेक्ट्रिक फिल्ड के अलॉंग हो या तो पर्पेंडिकुलर हो यही देखना होता है और वैसे ही यहां पे भी आया हमें हमें सारा का सारा डियल जो है वो बी के डियरेक्शन में ही मिल गया तो इससे अच्छा एलेमेंट क्या होगा जब हमें पता है कि सर्कुलेटिंग फिल्ड है तो क्यों न सर्कुलर लूप ही तो लेने हैं हमें हमें सर्कुलर लूप लेने हैं सर्कुलर लूप ले लिया लूप लेने हैं यहां पे लूप सर्फिस नहीं लेने जो स्फेर या सिलिंडर या क्यूब ये सब आपको सोचना नहीं, वो क्लोज सर्फिस होता है, हमें लूप चाहिए, लूप में क्या आता है, सर्कल या रेक्टेंगल या आता है तो जब सर्कुलर करेंट करिंग वायर का फिल्ड प्रोडूस्ट है सर्कुलर तो हम लोग सर्कुलर ही ले लेंगे एंपेर स्लूप एंपेर स्लूप लिया उसके लिखा एट मेंस बी इस इनवर्सली प्रोपोर्शनल तो आर इसलिए इसका अगर हम लोग लिखना चाहेंगे मैगनेटिक फिल्ड और आर में या एक्स में दिखाना चाहेंगे तो यह इस तरह से दिखाएंगे इस तरह दिखाएंगे तो इधर इंफिनिटी नहीं करतेंगे इधर फाइनाइट से ही दिखाएंगे क्योंकि जब आर का वैलू जीरो आप नहीं कर सकते यह पूरा टच कराना ही नहीं चाहें इसका डिटेल मैं भी बताऊंगा थोड़ी देर में फिलाल यह है कि इसको ना तो टच कराओ ना इंफिनिटी पहुँचाओ इसको ना तो टच कराएं और ना ही इंफिनिटी पहुँचाएं इसका डिटेल अभी नेक्स कोस्चन में आएगा बोल भाई यहां तक ठीक है एप्लिकेशन नमबर टू करवा दें कि छोड़ दें बोलो भाई पहलवान टाइम बचा है पांच मिनटी बचा है तो देखो भाई मैं यहां पर तुम्हें बता दे रहा हूं इसका क्लू यहां पर कि यह ग्राफ में क्या होगा एप्लिकेशन नमबर टू नेक्स क्लास में देख लेंगे कोई बात नहीं है अभी यह देखो कि यहां पर हम लोग टच नहीं कराएंगे क्योंकि जो भी वाइर होता है न हला वाईर कराइंड करिंग सोटा है कुश्ट ऑश्टोरेडियेस सोगा उसका का प्रेंड केरिंग वायर है तो उसका कुछ रेडियस होगा भाई है कि देग्राम कि समझ ले बस समझना है कुछ रेडियस होगा है तो रेडियस होगा तो यह जरा ध्यान देना कि बाहर में ही फिल्ड होता है इसलिए जो सरफिस पे होगा फिल्ड वहां से सुरू होगा और यह ऐसे infinity पे जा करके यह विल्कुल tending to zero हो जाएगा तो इसलिए मैंने यहां touch नहीं कराया हूँ और इसके अंदर में fill जो रहता है वो zero रहता है wire मालो हमारा इतना है यह है यह तो खली axis दिखाया है यह pink से तुम्हें axis दिखाया है wire पुड़ा तुम्हारा यह है तो wire का कुछ तो radius होगा थी नहों चाहिए ठीक हो कुछ तो radius होगा भई तो यह जो इसके अंदर में fill होता है वो zero रहता है अंदर में fill क्या रहेगा जीरो रहेगा अंदर में fill रहेगा जीरो और बाहर में रहेगा यह है मालो solid wire current cutting solid wire यह होलो वायर होलो पाइप जैसा समझ सकते होलो पाइप समझे इसको दोनों अलगल देखो यह वायर जो होगा वो दो तरह से हो सकते दो possible case है अगर यह होलो पाइप की तरह है मतलब होलो cylindrical है ध्यान से समझना hollow cylindrical अगर वायर है अगर यह होलो पाइप है तो इस कंडिशन में अंदर में फिल्ड रहेगा जीरो अंदर में फिल्ड क्या रहेगा जीरो मैं इसको अलग कलर से दिखाओं तुमारा जो ग्राफ आएगा वो ऐसा ग्राफ आएगा जीरो अंदर में और बाहर में ये surface से सुरू होगा और ये ऐसे चलता जाएगा surface पे कितना होगा भई तो surface पे होगा mu naught i by 2 pi इसका radius mu naught i by 2 pi r होता है भई तो ये small r का value यहाँ पे capital r रख दो small r का value capital r रख दो जो value आएगा वहीं से सुरू होगा और ये ऐसे जाएगा जब ये hollow cylindrical pipe है तब वायर का अगर ये structure तो अगर वायर ऐसा है कि ये पूरा solid cylinder है ध्यान देना यही सब आगे के question में मतलब next जो टू application है वो यही है actually मैं उसका result है समझो बता रहूँ है प्रूब करूँगा आगे अगर ये solid cylindrical pipe होता solid cylindrical current carrying rod होता तो इस condition में जो मैं fill दिखाने जा रहा हूँ अब तो वो अब जरा समझो इस condition में जो होगा वो मैं दिखा रहा हूँ तो वो तुम्हें ऐसा होगा अंदर में मालो यहां पर है जो surface वाला mu not i by 2 art बाहर में तो वैसे ही बाहर में वैसे ही लेकिन अंदर में अंदर में ऐसे जीरो से लेकर करके maximum जो भी वैलो है वहां तक linearly increase होगा जिस तरह से solid charged sphere होता था उसमें अंदर में याद होगा इस sphere के अंदर में ऐसे चलता था और बाहर में ऐसे solid वाले में जिसमें पूरे में अगर चार्ज होता था तो अनलाओगी से दिखा रहा हूं और सिर्फ सर्फेस सर्फेस पे चार्ज होता था तो याद होगा अंदर में cần 0 होता था अंदर में से ही यहाँ भी है अंदर में और बाद में इदर क्रीज होगा इन दोनों देखो अप्लेकेशन नंबर टू यहे यह है और है लांग वायर का उसमें यह पीधा दीतेल जोड़ दिया रलब आ है यह दिखांगे अध्युप प्रपेश्टनल फोपोर्पेश्टल नुर्ण बाहर है इन वर्सलिप नूपेष्टनल फाल. तू आरे तो रोता था था न तू तू पायार आप यह बाहर में ऐसे है वही तू पायार इस तरह से बाहर में इस तरह से inversely proportional to R है तो यह जो हम लोग देखेंगे यह application number 2 है यह next class में इस result को देख पाएंगे और यह application number 3 है यह भी next class में हम लोग देख पाएंगे और इसके अलावे कुछ animation वाले चीज़ देखने पड़ेंगे visualization of magnetic field very very important और अगले ही class में आएगा solenoid and toroid मतलब समझने के point of view से visualize करने के point of view से कोपड़ी में adjust होने के point of view से very very important class होने वाला है next class